कसोली स्थित केंद्री अनुसंधान संस्थान में कोरोना के इन्जेक्षन का पहला ट्रायल सफल हो गया है संस्थान में तयार सीरम को पुने स्थित नाश्नल इंस्टिटूट ओफ वारोलोजी में भेजा गया था जहां से इसकी पुष्टी हुई है अब इसका दूसरा ट्रायल जानवरों पर किया जा रहा है CRI कसौली में एंटी कोविड सीरम बनाने पर अनुसंधान किया जा रहा है इसके तीन बैच तैयार कर पूने भेजे गए हैं इस बैच ने अपना प्रथम चरण का ट्रायल सफलता पूरवक्त पार कर लिया है और जल्द ही इसका दूसरे सर पर ट्रायल अरंब हो जाएगा यदि ये दवा अपने सारे चरण पार कर लेती है तो कुरोना महमारी से पेड़ित दुनिया के लिए एक बहुत राहत की खबर होगी और CRI की उपलब्धी में एक और इजाफा हो जाएगा संस्थान की निदेशक डिंपल कसाना ने बताया कि इस दवा को CRI एंटी कोविट सीरम नाम दिया है CRI के विज्यानिक इस पर पूरे दोर शोर से लगे हुए हैं उन्होंने कहा कि इस सीरम के बनजाने से शायद ये रोगियों के लिए रामबर्ण दवा का काम करेगा उन्होंने कहा कि हमारे सर पर काम पूरा होने के बाद सरकार से भी इजाज़त लेनी होती है संभवता उसके मिलने के बाद ही इस अभ्यान को पूर्टा मिलेगी कोविट के प्रती एंटी सीरा ही बनाया गया जो कि वह सक्सेस्फफ़ली रेज किया गया सक्सेस्फफ़ली रेज करें से मतलब है कि टाइटर उसका बहुत अच्छा था कंपेरिटिव ली अधायदेशी उसके लिए लेकिन कुछ रेगुलेटरी अप्रूवल सही होते हैं तो निवी पूने एक पार्टनर है हमारे साथ हमारा काम था एंटी बॉडी रेज करना लेकिन रेगुलेटरी अप्रूवल्स के लिए जो इसमें आगे तो टेस्ट लगेंगे उसके लिए अपने अप्रोच किया जिन्होंने इसे मान भी लिया और वो इसके काम कर रहे हैं दिव्य हिमाचल टिवी के लिए कसॉली से नितिन साहू की रिपोर्ट